नन्द के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की, हाथी घोड़ा पाल की, बोलो जय कन्हैया लाल की। आप सभी को कृष्ण जन्माष्टमी की शुभकामनाएं। आज नंदलाला का जन्मोत्सव है तो जाहिर सी बात है आज बात होगी नटखट गोपाला की, मया से चोरी छुपके माखन खाने वाले श्री कृष्णा की। तो बता दें कि हम सबके कन्हैया का जन्म भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष के रोहिणी नक्षत्र में हुआ था। प्राचीन काल से ही हिंदू धर्म में जन्माष्टमी के त्यौहार को बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। मान्यता है कि श्री कृष्ण भगवान विष्णु के ही अवतार हैं, जिन्होंने द्वापर युग में अनेकों राक्षसों का वध किया था। साथ ही वह वही परम पुरुषोत्तम भगवान है जिन्होंने कुरुक्षेत्र के युद्ध स्थल में अर्जुन को गीता का ज्ञान दिया था। आज पूरी दुनिया के ज्ञान का लाभ ले रही है। हिंदू धर्म में भगवान को मोक्ष देने वाला माना गया है। आइए जानते हैं जन्माष्टमी पर इस पूजा विधि से सुख समृद्धि दीर्घायु का वरदान मिलता है। जानिए पौराणिक कथा के अनुसार क्या है कृष्ण जन्म का महत्व। माना जाता है कि श्री कृष्ण के अवतार का एक बहुत महत्वपूर्ण कारण कंस का वध करना था। कंस की एक बहन थी देवकी। देवकी कंस को अत्यंत प्रिय थी। कंस जब अपनी बहन का विवाह करवाकर वापस महल लौट रहा था, तभी आकाशवाणी हुई, कंस तेरी इस प्रिय बहन के गर्भ से जो आठवीं संतान होगी वह तेरी मृत्यु का कारण बनेगी। इसलिए कंस ने अपनी बहन को कारागार में डाल दिया। जैसे ही देवकी किसी बच्चे को जन्म देती, कंस उसे तुरंत जान से मार देता था। श्री कृष्ण को देवकी जी ने जन्म दिया, तब भगवान विष्णु की माया से कारागार के सभी ताले टूट गए और भगवान श्री कृष्ण के पिता वासुदेव उन्हें मथुरा नंद बाबा के महल में छोड़कर चले गए। वहां एक कन्या ने जन्म लिया और कन्या माया के अवतार थे। वासुदेव उस कन्या को लेकर वापस कंस के कारागार में आ गए। कन्या को देखा और गोद में लेकर उसे कंस मारने की इच्छा से जमीन पर फेंका। नीचे फेंकते ही वह कन्या हवा में उछल गई और बोली कि कंस तेरा काल यहां से जा चुका है, वही कुछ समय बाद तेरा अंत भी करेगा, मैं तो केवल माया हूं। कुछ समय बाद ऐसा ही हुआ। भगवान श्री कृष्ण ने कंस के महल आकर वही उसका अंत किया। जन्माष्टमी का बहुत अधिक महत्व है। सभी वैष्णव जन्माष्टमी का व्रत करते हैं। जन्माष्टमी के व्रत राज कहा गया है, जब व्रतों में सबसे श्रेष्ठ व्रत माना गया है। इस दिन लोग पुत्र संतान मुक्त और भगवत प्राप्ति के लिए व्रत करते हैं। माना जाता है कि जन्माष्टमी का व्रत करने से सुख, समृद्धि और दीर्घायु का वरदान मिलता है। साथ ही भगवान श्री कृष्ण के प्रति भक्ति भी बढ़ती है। जन्माष्टमी का व्रत करने से अनेकों व्रतों का फल मिलता है। Bureau report, news 29 India. तो आप देखते रहिए News29India, एक देश सारे प्रदेश।